वीडियो के स्टार्टिंग में मैं आप लोग को एक बात क्लियर कर देना जाता हूँ कि अगर आपको camera functionality चाहिए, acceleration चाहिए, acceleration चाहिए, panorama चाहिए, night shots चाहिए, regular updates चाहिए तो जो आप Google Camera की version 6 वाले series को check out कर सकते हो बट अगर आपका priority सिर्फ और सर्फ photograph की quality है तो आप Google Camera version 5 पे stick रहे सकते हो या फिर Google Camera की version 5.1 है और 5.2 होगे रहे है उसको आप check कर सकते हो बट अगर आपको नए features होगे रहे explore करनी है तो आप Google Camera version 7 को check out कर सकते हो मतलब काफी दो लोग confused हो जाते कि हम लोगों कौन सा Google Camera यूज करने चाहिए क्योंकि basically उनको पता नहीं रहता उनकी basic needs क्या चाहिए क्या है उनको अपने नए features यूज करनी है या फिर अपनी जो मतलब सारी चीज़े stable चाहिए जैसे कि 6 में है सब कुछ आपको मिल जाएगा पैने रोबान, night shot, camera quality, functionality वगेरा और काफी लोगों का एक ही चीज मतलब main priority होता है जो होता है photography की quality तो ये तीन चीज़े है जो मैंने आप लोगों को बता दिये तो इसके हिसाब से आप जो है अपनी camera की version सिलेक्ट कर सकते हो और इस वाले वीडियो में मैं specifically google camera version 6 पे यूज कर रहा हूं और जो मैं यहाँ पर दिखाऊंगो वह भी google camera का version 6.2.030 है जो कि अभी तक का best google camera है Asus Zenfone Max Pro M2 के लिए यह personally में को लगता है क्योंकि जितने भी google camera की modes मैंने यूज करें अभी तक में को यह सबसे best लगा stable और quality में भी सबसे तगड़ा वहले इसमें नए features नहीं है जैसे कि astro photography mode हो गया रहा है बट फिर भी this is the best google camera application for me बागी बागी बाद आप क्या सुसते आप में को comment section बताना तो यह जा टाइम वह इस नहीं करते हैं मैं फटाफ़ट आप लोग की अपनी जो google camera की settings है जो की मतलब जो grid size है वह बस मैंने जो grid है basically वह enable कर रहा है और front camera की resolution और back camera की resolution max है जो की 13 megapixel और 12 megapixel है और जो की lens blur resolution जो की वह भी max है and main चीश यहाँ पर advance में है और यहाँ पर अप dirty lens warning यह देख सकते हैं मैंने इसको on कर रहा है HDR plus control जो इसको मैंने on कर रहा है और hide icon movement है function movement मैंने इसको off कर दिया जो focus tracking है वह भी मैंने off कर दे क्योंकि मेंको उतना रहादा काम नहीं आता यहाँ पर उपर में basically सारी चीश है जो default है बट असली जो खेले है वो यहाँ पर है जो यहाँ पर HDR plus की quality है यह 13 है और मैंको पर लगाते है 13 by default है तो जो 13 है यह max HDR quality है इसका HDR no HDR HDR plus होता है जो की 49 13 होती है और 13 इसका ultra होता है तो इसके उपर भी बढ़ा के कोई फाइदा नही और असली जो खेले वो है यहाँ पर binary file libraries का यहाँ पर by default Google का रहता है बट मैंने यहाँ पर यह चूज करा है custom library यह जो last का option है जट ए वी 3 इसमें आपको मतलब सारी चीश है perfect मिल जाती है जासरी के contrast highlights shadows वोगेरा मतलब यह एक तरब से बोलो तो इतने में जुतने भी libraries आपको बस इसमें आपको एक कमी देखने को मिलती है वह है saturation की तो इसमें आपको डोने saturation की कमी को मिलते है जो कि आप saturation tab में जाकर hyemic and saturation की option है उसमें आपको उसको करना है और यहाँ पर जो यूज पिक्सल एडाबलू भी मोड है यह बाइ डिफॉल्ट है पिक्सल इसमें आपको काफी अच्छी नाच्छी नाच्रल कलर्स हो गए देखने को मिल जाती है और मैंने नीचे के दू अप्सन छेड़ खाने नहीं करिए अगर हम बात करें तो फ् सैचूरेशन एडजस्ट करना पड़ेगा तो भी आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो है बाइडिफॉल्ट सैचूरेशन है उससे कुछ पॉइंट जैसे की 3.4 पॉइंट बढ़ा के रखी है यहाँ पर अभी आप हाइलाइट के सैचूरेशन में भी देख सकते हैं बा इसली खेल उसी गया सापने सापको उसी से मिलता है और सैचूरेशन आप यहाँ से बढ़ा सकते हो और यहाँ पर आपको जो HDR प्लस Denoiser मिलता है इसको आप आउन कर सकते हो बट मैंने नोटीस करा जब हम इसको आउन करते हैं तो थोड़ी सी मतलब फोटो की जो Clarity होती है व इसको मैंने ओन करके रखा है बट तो भी ओनिस्ट यह काम नहीं करता यह बस फ्लैक्सिप और यहाँ पर आपको नीचे और एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है यूज जाता है इसको आप ओन कर सकते हो आपने सापको अच्छे मिलेगी इसको ओन करने के बाद बट एक बात इयाद रखना जो कि यहाँ पर क्लियरली मेंसन है आपको यहाँ पर नॉइज भी देखने को मिल जाएगी और नीचे ट्राइपोड सुटिंग और नाइट मोड हिंट और कुछ भी नहीं है और यहाँ पर आपको लैब सेटिंग्स में भी सारी चीज़े डिफॉल्ट है बस मैंने यहाँ पर जो optical image stabilization है उसको on करके रखा है और तो बाकी सारी चीज़े यहाँ पर जो है नॉम वाल है आपने देखा मतलब exposure वोगेरा पर मैंने छहड़ानी नहीं करिया क्योंकि यह जो library है जो binary library जो मैंने select करा इसमें सब चीज sorted है बस saturation थोड़ी सी कम है इसलिए हमको saturation थोड़ी बहुत इसमें increase करने वड़ती है बाकी बाद तो सब मस्त है तो यह basically main चीज़ता जो Google binary जो की काफी लोग ignore कर देते काफी आता लोग जो की मतलब सोचते है की Google camera app है तो by default Google का ही रहने देते है उससे अच्छा होगा और वीडियो के bit rate के बारे में बात करें तो auto रह है और यह parrot है तो इसके बारे मैंने काफी सारी वीडियो बना रही है तो आप इसको भी download कर सकते हो download link description में है और अगर आप यूज कर रहे हो तो मैंको comment 6 में बताना कैसा perform करता है personally यार में को मतलब one of the best Google camera mode यह में को लगा max pro m2 के लिए बाकी phones का में को नहीं बादा क्योंकि मेरे पास तो max pro m2 है तो यार इतना था इस वीडियो के लिए यह थी best setting जिससे आप Google camera 6 में मतलब top level to the level max वाली photograph ले सकते हो अगर आपको इन settings के बार में पहले से पता था तो में को comment section में जरूर बताना और यार अगर आपको पता नहीं है तो definitely इसको try करना आपको मतलब 100% मै guarantee दे के बोल जकता हूँ कि इसमें आपको जो quality बहुत अच्छी देखने को मिलेगी जो आप पहले suit करते उससे इस settings में आपको काफी अच्छी quality और देखने को मिल जाएगी झाल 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 झाल